ये वीडियो उनके लिए है जिनको बिल्कुल भी नहीं पता है कि मोबाइल से कोई भी फ़ोटो को कंप्यूटर या फिर Laptop में कैसे डाला जाता है। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये पता ही नहीं है कि कोई भी फ़ोटो को मोबाइल से कंप्यूटर या फिर Laptop में कैसे डालते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही पूरा कंप्लीट सिखाने वाला हूँ कि कोई भी फ़ोटो को आप अपने मोबाइल फ़ोन से कंप्यूटर या फिर Laptop में कैसे डाल सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class.
दोस्तों, अपने मोबाइल से कोई भी फ़ोटो को अपने कंप्यूटर या फिर Laptop में भेजने के लिए आपके पास वो मोबाइल होना चाहिए जिसमें वो फ़ोटो रखी हुई है। और इसके बाद जो है इस तरीके से एक यूएसबी केबल होनी चाहिए और ये केबल वैसी होनी चाहिए जो आपके मोबाइल में अटैच हो जाए। यानी ये जो पहला हिस्सा है इसको आपको अपने मोबाइल में जो है कुछ इस तरीके से लगाना होता है, इस तरीके से लगाना होता है। और दूसरा ये जो हिस्सा है, इस यूएसबी का ये जो दूसरा हिस्सा है, इसको अगर आपके पास जो है Laptop है तो आपको Laptop में लगाना होता है। अगर आपके पास सीपीयू है तो सीपीयू में लगाना होता है। कैसे लगाना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको Laptop में कैसे लगाते हैं ये बता देता हूँ। देखिए ये वाला हमारे पास हिस्सा जो है इसको जो है हमारे पास यहाँ पर ये एक यूएसबी पोर्ट दिया होता है। नीचे की साइड में आप देखिए इस तरीके से यहाँ पर जो है आपको बस ये इसके अंदर लगाना होता है। इसको जो है थोड़ा सा इस तरीके से करिए, यहाँ पर इसको लगा दीजिए, बस आपका काम हो गया इसके बाद, ठीक है। वहीं दोस्तों अगर आपके पास जो है सीपीयू है तो सीपीयू में देखिए यहाँ पर यूएसबी लिखा हुआ है, आपको जस्ट इसी में इसको जो है प्लग करना होता है। तो चलिए हम यहाँ पर इसको भी लगा देते हैं कुछ इस तरीके से, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये लग चुका है, बस यही काम आपको करना है।
जब आप अपने कंप्यूटर के सीपीयू में जो है लगा दोगे, प्लग कर दोगे या फिर जो है अपने Laptop में प्लग कर दोगे तो इसके बाद जो है कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना होता है, ट्रांसफ़र फाइल, और इस पर हमको जो है इस तरीके से सेलेक्ट कर देंगे। बस यहाँ से हमारा मोबाइल वाला सब काम हो गया है।
इसके बाद आपको क्या करना है कि ये जो this PC लिखा हुआ है इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए मेरा फ़ोन जो है Realme C3 है, इसलिए यहाँ पर मेरा फ़ोन दिखाई दे रहा है। आपका फ़ोन जो भी होगा उसका नाम इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देगा। आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। अगर आपने जो है अपने फ़ोन में मेमोरी कार्ड भी लगाया होगा तो यहाँ पर मेमोरी कार्ड भी दिखाई देगा। जैसे कि देख सकते हो मेरे फ़ोन में मेमोरी कार्ड नहीं है, जिसकी वजह से जो है सिर्फ इंटरनल स्टोरेज दिखा रहा है। तो यहाँ पर आपको जो है आपने फ़ोटो जिसमें भी रखी है, चाहे वो मेमोरी कार्ड में हो चाहे इंटरनल स्टोरेज में हो, उस पर जो है डबल क्लिक करके ओपन कर लीजिए। अगर आपने फ़ोटो अपनी जो है कैमरे से खींची है तो वो आपके DCIM folder में होती है। अगर आप जो है कहीं कोई फ़ोटो डाउनलोड किए हो तो वो डाउनलोड में होगी। इसी तरीके से आपके फ़ोन में जितने भी फोल्डर होंगे वो सब यहाँ पर दिखाई देंगे। आप जिसमें भी फ़ोटो रखे हो उसको क्लिक करके ओपन कर लीजिए। जैसे कि जो मेरी फ़ोटो है वो मैंने कैमरे से खींची है और वो DCIM folder में है, तो मैं इस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लूँगा। इसके अंदर आप देखोगे एक कैमरे का फोल्डर है, हम इसको डबल क्लिक करके इसको भी ओपन कर लेंगे। तो देखिए जितने भी मैंने कैमरे से फ़ोटो खींची है वो इस तरीके से यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब आपको यहाँ पर जो भी फोटो को अपने कंप्यूटर के अंदर जो है डालना है उन फोटो को सेलेक्ट करना होगा।
देखिए सेलेक्ट करने का जो तरीका है वो यहाँ पर जो है बा-, बाहर लेकर आइए और माउस का लेफ्ट बटन दबाइए और कुछ इस तरीके से जो है सिलेक्शन बना लीजिए जितनी आप फोटो को लेके जाना चाहते हो अपने कंप्यूटर या फिर Laptop में। और दूसरा तरीका ये है कि आप बाहर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से अगर आपको यहाँ तक लेके जाना है तो यहाँ पर एक बार क्लिक करिए। इसके बाद जो है शिफ्ट के साथ बटन दबा लीजिए शिफ्ट को और यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, ऐसे जो है इस तरीके से भी सिलेक्शन बन जाएगा। और तीसरा तरीका ये है कि कभी-कभार हमको जो है इस फोटो को ले जाना होता है, इसके बाद इस फोटो को ले जाना होता है, तो ये बीच वाली फ़ोटो को नहीं ले जाना होता है। लेकिन अगर आप जो है शिफ्ट के साथ सेलेक्ट करोगे, देखिए इस तरीके से, इस तरीके से, तो बीच वाली भी सेलेक्ट हो जाएगी। तो इस कंडीशन में हम जो है शिफ्ट का बटन इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस कंडीशन में अगर हमको एक फ़ोटो छोड़कर किसी दूसरी फ़ोटो को जो है लेके जाना होता है तो इस कंडीशन में हम लोग जो है कंट्रोल बटन के साथ जो, साथ जो है फाइल को सेलेक्ट करते हैं फ़ोटो को, ठीक है। कैसे करते हैं, देखिए कंट्रोल बटन को आपको दबा लेना है और इस फोटो को अगर आप लेके जाना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर दीजिए। अभी आपको कंट्रोल बटन छोड़ना नहीं है, दबा के ही रखना है, ठीक है। जब तक आप अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट नहीं कर लेते हो तब तक आपको छोड़ना नहीं है। और इसके बाद मैं इस फोटो को लेके जाना चाहता हूँ, इसके बाद मैं इसको लेके जाना चाहता हूँ, इसके बाद इसको, इसके बाद जो है मैं इसको लेके जाना चाहता हूँ, इसके बाद मैं इसको, इसके बाद जो है इसको लेके जाना चाहता हूँ, इसके बाद इसको। इस तरीके से आप जो भी फ़ोटो लेके जाना चाहते हो इस तरीके से अलग-अलग सिलेक्शन बना सकते हो। तो सिलेक्शन करने का भी तरीका तीनों मैंने आपको बता दिया है। चलिए मुझे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोटो को लेके जाना है तो मैं यहाँ से जो है क्या करता हूँ, इस तरीके से सिलेक्शन बना लेता हूँ। सिलेक्शन यहाँ पर यहाँ तक मैंने बना लिया है और इन सभी फ़ोटो को मुझे अपने कंप्यूटर में लेके जाना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर राइट बटन क्लिक करूँगा और यहाँ पर ये कॉपी का बटन है, इस पर कॉपी कर लूँगा। इस फाइल को यहाँ से छोटा करूँगा। डेस्कटॉप पे अगर मुझे फ़ोटो लेके आनी है तो मैं डेस्कटॉप पे राइट बटन क्लिक करूँगा, यहाँ से एक न्यू फोल्डर बना करके और इस फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करूँगा और इसी फोल्डर के अंदर जो है मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। राइट बटन क्लिक करके ये देखिए एक पेस्ट का बटन है, ये पेस्ट का बटन आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा, पेस्ट लिखा होगा उस पर क्लिक कर दीजिए, ये पेस्ट हो जाएगा। अगर ये बटन आपको नहीं दिखा रहा है, दिखाई दे रहा है तो आप देखिए ऊपर शॉर्टकट बता रहा है, कंट्रोल के साथ we button भी अगर आप प्रेस कर देते हो तो भी यही काम करेगा। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद देखिए बारी बारी से हमारी जो है यहाँ पर फ़ोटो आना स्टार्ट हो चुकी है। सारी की सारी फ़ोटो हमारी जो है यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर जो है स्मॉल आइकन से मीडियम आइकन कर देते हैं। ये देखिए जो भी हमने फ़ोटो को सेलेक्ट किया था वो सभी की सभी फ़ोटो हमारी यहाँ पर आ चुकी है। आप यहाँ पर व्यू पर क्लिक करके इसको बड़ा छोटे में कर करके देख सकते हो। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से कोई भी फ़ोटो को अपने कंप्यूटर में ला सकते हो। अभी देखिए ये हमारे कंप्यूटर में भी फ़ोटो है जो कि न्यू फोल्डर में है, और आप जाओगे अपने फाइल में तो यहाँ पर भी देखोगे वो फ़ोटो आपके जो है मोबाइल में भी रहेगी। तो मोबाइल में भी रहेगी और हमारे कंप्यूटर में भी आ गई है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।